Hello students, स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में, और साथ ही साथ आपका स्वागत है नए सेशन और नई क्लास कक्षा आठ में। ठीक है, अब क्योंकि नई क्लास शुरू हो चुकी है तो उसका सिलेबस भी हमें स्टार्ट करना है जल्द से जल्द, ताकि आपकी पढ़ाई का नुकसान ना हो। आइए सबसे पहला टॉपिक हम करते हैं, आओ संख्याओं को जानें। तो जो हमारे पास अलग अलग तरह की संख्याएं होती हैं उनकी पहचान करेंगे हम इसमें कि संख्याएं होती क्या क्या हैं। सबसे पहले आती है बेटा प्राकृतिक संख्याएं। प्राकृतिक संख्याएं कौन सी होती हैं जो हम काउंटिंग के लिए जो सबसे पहले हमें सिखाई जाती है ना, सबसे पहले हमें क्या सिखाया जाता है बेटा, वन टू थ्री, ये काउंटिंग संख्या जो हमें सिखाई जाती हैं जिनका कोई अंत नहीं होता, अनगिनत ये हमारी होती हैं। तो इन संख्याओं को हम बोलते हैं प्राकृतिक संख्याएं। इसके बाद आती है हमारे पास पूर्ण संख्याएं। अगर प्राकृतिक संख्याओं में ये जो प्राकृतिक संख्या इसके साथ हम जीरो और ले लें, देखो वन टू थ्री फोर काउंटिंग तो है ही, इनके साथ हम जीरो और लगा लें सबसे शुरुआत में, तो ये बन जाती है हमारी पूर्ण संख्या, यानी प्राकृतिक संख्याएं वन टू थ्री फोर, जीरो भी लगा लिया तो क्या आ गया, पूर्ण संख्याएं हमारे पास बन गई। ठीक है, अगर हम इनका नेगेटिव भी ले लें, माइनस वाले चिन्ह भी लें, देखो जीरो वन टू थ्री ये तो हमारे पास था ही, ये क्या पूर्ण पूर्ण संख्याएं थी। अब उल्टी डायरेक्शन में इधर minus one minus two minus three minus four minus five आता चला जाएगा जितना भी हमें चाहिए। अगर नेगेटिव वाली वैल्यूज भी ले लें पॉजिटिव की, यानी जीरो से लेफ्ट राइट साइड में क्या है पॉजिटिव है, जीरो के लेफ्ट साइड में है, अगर नेगेटिव वैल्यूज भी ले लें और उनको साथ में ले लें तो ये बन जाता है हमारा पूर्णांक। तो कहने का मतलब है सबसे पहले प्राकृतिक संख्याएं होती हैं ये हमारे पास वन टू थ्री फोर जो अंदर वाले गोले में आ रही हैं एंड सो ऑन। इसके अंदर अगर मैं जीरो भी लगा दूं, यानी जीरो लगाते ये बन गया पूर्ण संख्या जो लाल वाले गोले में आ रही है। फिर अगर minus one minus two minus three ये भी ले लूँ तो ये हरे वाले गोले के अंदर जो सारी आ रही हैं ये सारी हो गई। इसके बाद आता है बेटा परिमेय संख्या। परिमेय संख्या कौन सी होती है, बटे वाली, अंश बटे हर वाली, यानी जिस भी संख्या को हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, p बटे q के रूप में। p बटे q का मतलब है अंश बटे हर, और जो हर की वैल्यू है ये जीरो नहीं होनी चाहिए, नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर हम नीचे जीरो लगा देंगे तो इसका मतलब हम जीरो से भाग कर रहे हैं, लेकिन जीरो से भाग तो संभव ही नहीं है। ठीक है, तो ये p बटे q के रूप में होनी चाहिए, और q क्या है, शून्य नहीं हो सकता, q की वैल्यू बाकी कुछ भी हो सकती है, कोई भी पूर्णांक हो सकता है। जैसे देखो ये हमें दे रखे हैं, जैसे वन बाय टू, ये भी हमारा, इसको p बटे q के रूप में लग दिया ना, नीचे जीरो नहीं है। चार बटे सात, जीरो, जीरो को हम जीरो बटे एक लिख सकते हैं, एक, एक को भी एक बटे एक लिख सकते हैं, दो, दो को भी एक बटे दो बटे एक लिख सकते हैं। जिसके नीचे एक नहीं है उसके नीचे हम हंड्रेड लिख सकते हैं। क्या हंड्रेड हमारा परिमेय संख्या है? हाँ, क्योंकि हंड्रेड को हम हंड्रेड बटे एक लिख सकते हैं, लेकिन ये, ये क्या है, ये पूर्णांक भी है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन कहता है नीचे दी गई परिमेय संख्याओं में से कौन सी संख्याएं पूर्णांक भी हैं। तो पूर्णांक कौन कौन सी हैं? ये, क्योंकि इनके बटे में क्या है, एक है, एक को हमें लिख, एक को हमें लिखने की जरूरत नहीं होती, हम ऐसे ही लिख देते हैं। माइनस फाइव, नाइन, चार बटे सात नहीं है, क्यों? नीचे सात आ गया, जिसमें भी नीचे एक आ रहा होगा, जो एक हमें दिख नहीं रहा है ये। ठीक है, इधर देखो ये पाँच, पाँच बटे एक, ये सब क्या हैं, ये हमारे सब के सब परिमेय संख्याएं नहीं है। क्यों परिमेय संख्याएं तो हैं, लेकिन ये हमारे क्या है, पूर्णांक भी हैं। ठीक है, इनको परिमेय संख्याएं तो बोलेंगे ही, ये साथ के साथ क्या है, ये हमारे पूर्णांक भी हैं। आगे क्वेश्चन कह रहा है क्या जीरो परिमेय संख्या है? क्या हम इसको जीरो को पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं? यस, जीरो बटे एक लिख सकते हैं। हाँ, यह एक परिमेय संख्या है, जिसको हम पी बटे क्यू के फॉर्म में लिख देंगे वो हमारा परिमेय संख्या होता है। आगे कहता है ऐसी पांच परिमेय संख्याओं के उदाहरण दो जो पूर्णांक नहीं होनी चाहिए। पूर्णांक का मतलब उनके बटे में एक नहीं होना चाहिए। लिख दो कुछ भी जो तुम्हारा मन करे, जैसे एक बटे सात, दो बटे सात, तीन बटे सात, चार बटे सात, पाँच बटे सात, छः बटे सात, सात बटे सात हम नहीं लिखेंगे क्योंकि सात बटे सात का मतलब हो गया एक, और एक क्या है, एक तो हमारा पूर्णांक है। तो इस तरह से हम कितनी भी संख्याएं सोच के लिख सकते हैं। मैंने नीचे सात लिखा, आप छः लिख दो, आठ लिख दो, ग्यारह लिख दो, कुछ भी आप लिख सकते हो। तो इस तरह से ये वाली वर्कशीट बेटा हमारी कंप्लीट होती है। ये तीनों क्वेश्चन कौन कौन से, वन टू थ्री, आपको अपनी कॉपी में करने हैं और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप से भेजने हैं होमवर्क के रूप में। धन्यवाद।